नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल The Retail Investor में। यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ दोस्तों एक ऐसे स्टॉक की जिसके कल क्वार्टर थ्री के नंबर्स आए और स्टॉक एक भयंकर गिरावट की ओर गया और आज भी दोस्तों स्टॉक छः प्रतिशत से भी ज़्यादा की गिरावट दिखा रहा है। तो यहाँ ये चर्चा करने वाला हूँ कि ये जो गिरावट है ये कहाँ तक जारी रह सकती है और ये जो गिरावट है दोस्तों ये आने वाले समय में कहाँ तक हो सकती है और क्या स्टॉक में खरीदे या नहीं खरीदे, ऐसे तमाम सवालों के जवाब ढूँढने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। अगर आप स्टॉक में निवेशित हैं या निवेश की सोच रहे हैं तो ये दोनों ही सूरत में ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी। और दोस्तों आपको ये समझ में आएगा कि जो रिस्क होता है, और आप देखें तो स्टॉक के बारे में जब भी वीडियो बनाया मैंने एक ही बात कही है, बहुत अच्छी कंपनी है, everything is good, but sector problem में है और क्वार्टर थ्री के नंबर से पहले अगर आप निवेश कर रहे हैं तो आप एक बहुत डेंजरस काम कर रहे हैं और एक बहुत ही ज़्यादा घातक साबित हो सकता है, और वही हुआ क्वार्टर थ्री के नंबर्स के बाद। ठीक है, तो तमाम सवाल सवाल के लिए सीधा लेके चलता हूं मैं आपको शेयर प्राइस की तरफ। देखिए वर्लपूल ऑफ इंडिया लिमिटेड, ठीक है, छः प्रतिशत, जी हाँ दोस्तों छः प्रतिशत से भी ज़्यादा की गिरावट आपको ये स्टॉक दिखा रहा है। ठीक है, छः प्रतिशत से भी ज़्यादा की गिरावट ये स्टॉक आपको दिखा रहा है। आप देखें पिछले एक साल में देखिए स्टॉक ऊपरी स्तरों से देखें, ऊपरी स्तरों से आपको ऑलमोस्ट तीस प्रतिशत से भी ज़्यादा की गिरावट ये स्टॉक दिखा रहा है दोस्तों। कितना? तीस प्रतिशत से भी ज़्यादा की गिरावट ये स्टॉक आपको दिखा रहा है। ठीक, आगे बढ़ के बात करूं मैं तो आप यहां देखेंगे कि देखें Whirlpool of India falls three percent after Q three profit tank seventy four percent. ठीक है दोस्तों, आप देखें तो वर्लपूल इंडिया तीन प्रतिशत टूटा था क्वार्टर थ्री के नंबर्स के बाद। ठीक है, क्योंकि उसका भाई प्रॉफिट जो था, मुनाफा, वो सेवेंटी फोर परसेंट डाउन हो गया था। और आज, आज देखेंगे तो स्टॉक छः प्रतिशत से भी ज़्यादा की गिरावट दिखा रहा है दोस्तों। कितनी? छः प्रतिशत से भी ज़्यादा की गिरावट दिखा रहा है। ठीक है, और अब मैं आपके साथ आगे चलूं तो आप देखें ना Whirlpool India share price corrected more than three percent, तीन परसेंट ज़्यादा टूट चुका है after the company reported a seventy four percent drop in quarterly earnings. और कंपनी ने जब सेवेंटी फोर परसेंट की ड्रॉप दिखाई है क्वार्टरली अर्निंग में पहले फरवरी को। ठीक है, आगे है the electronics and kitchen appliances maker has recorded a stand alone profit at rupees ten point seven crore for the December financial year twenty three quarter. ठीक है, आप देखेंगे तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक और किचन अप्लायंसेस मेकर है दोस्तों, उसका स्टैंड अलोन प्रॉफिट मात्र दस दशमलव सात करोड़ में रहा है, जो कि सेवेंटी फोर परसेंट डाउन था दोस्तों एक साल पहले। ना impacted by negative operating performance as well as lower top line. और इस रिजल्ट की जो सबसे ज़्यादा खराब बात रही दोस्तों, वो इसलिए नहीं कि थोड़े मार्जिन कम हुए, आपकी ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस तो कम हुई है, आपका जो टॉप लाइन है यानी जो आपकी सेल्स है उसमें भी आपको गिरावट देखने को मिली है। Now stand alone revenue from operation decline 18.3% on year to rupees 1172.4 crore for the quarter. ठीक है, on the operating front stand alone EBITDA earning before interest tax depreciation and amortization plunged 74% year on year, ठीक है, 74% टूटा year on year to rupees 19.1 crore with margin declining by 360 basis points 1.3% compared year ago period on higher input cost. और देखिए हायर इनपुट कॉस्ट लगातार इन कंपनीज को परेशान कर रहा है। इसके आगे ये है, now the raw material cost at rupees 813 crore was 21% higher from the year ago. और मुझे नहीं समझ में आ रही दोस्तों, ये एक लौती पता नहीं कंपनी कहाँ से सप्लाई करवा रही है अपने माल को कि इसका ही एक लौता राम रॉ मटेरियल है जो लगातार बढ़ता चला जा रहा है, जबकि जो अन्य कंपनीज हैं उनके रॉ मटेरियल लगातार डाउन हो रहे हैं। आप अगर अन्य देखिए टॉप लाइन में कमजोरी है, ये सही बात है, हर जगह आपको गिरावट देखने को मिल रही है, बट मुझे ये समझ नहीं आ रहा आप ये रॉ मटेरियल कहाँ से मंगा रहे हो, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। लगातार आपके रॉ मटेरियल एक्सपेंसिव होते चले जा रहे हैं। I don't know आपका आपकी मैनेजमेंट बदलने की ज़रूरत है या जो आप जहाँ से अपना माल मंगा रहे हैं वहाँ की बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि अन्य कंपनियाँ आपके सेक्टर में आपसे काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। I don't know आप आगे कैसे काम करेंगे। Now Whirlpool has been under pressure for the last five and half months, falling nearly thirty, thirty percent. देखिए स्टॉक प्राइस में गिरावट है, ये अलग चीज़ है, ये बिजनेस ही नहीं चला पा रहे हैं। मुझे ये समझ नहीं आ रहा आपकी टॉप लाइन में कमी आ रही है और ये सिर्फ आप में नहीं है, सबको समझ में आ रहा है। आप खर्चे कैसे रोकेंगे? आपके तो खर्चे बढ़ते चले जा रहे हैं, आप रॉ मटेरियल के लिए कुछ स्टेप्स नहीं उठा रहे हैं। या तो ऐसा है कि आप यहाँ से बिजनेस अब यहाँ से बंद करके निकलने की सोच रहे होंगे, ऐसा भी हो सकता है कि इस तरह के खराब परफॉर्मेंस, इस तरह की टॉप नॉच कंपनी से आप बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते और आप निवेशकों को तो इस तरह बेवकूफ़ नहीं बना सकते हैं। आपने अपने रिजल्ट के पहले आपको साफ-साफ कहना था कि भाई हमको दिख रहा है कि हमारे खराब नंबर्स आ सकते हैं, रॉ मटेरियल को लेकर के हम अभी भी परेशान हैं। आपको बहुत पहले कहना चाहिए था। देखिए डिस्क्लोजर रूप में मैं वर्लपूल में निवेशित नहीं हूँ, ना मेरी फैमिली मेंबर जिनके साथ मैं निवेश की बातें करता हूँ, बट इस तरह के खराब रिजल्ट वो भी ऐसे कसम से, यानी आपके मार्जिन खराब, आपके टॉप लाइन खराब, आपकी आप कह सकते हैं रॉ मटेरियल लगातार आपके महँगे हो रहे हैं, तो आप पता नहीं कैसे काम कर रहे हैं। ठीक है, तो ये एक छोटा सा वीडियो दोस्तों, मुझे लगता है देखिए कंपनी अच्छी है, शेयर्स भी अच्छे हैं और जिस प्रकार मिल रही है उसकी वैल्यूएशन बहुत अट्रैक्टिव है, लेकिन जब एक फ्री फॉल आता है तो आप कह नहीं सकते। इवन करंट प्राइस में भी वर्लपूल कोई ख़राब नहीं है, बहुत अच्छी कंपनी है, लेकिन मुझे समझ नहीं आता मैनेजमेंट कोई साफ हल्के साफ साफ कब बात करेगी कि भाई हमसे ये सब प्रॉब्लम्स हो रही हैं और जो खर्चे हैं वो लगातार हम बढ़ाते चले जा रहे हैं। तो ठीक है, आने वाले समय में देखेंगे, बट हाँ ये गिरावट हुई है और निवेशकों का नुकसान। ऐसी तमाम वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।